अब हम चालू कर रहे हैं सम नंबर टेन, जिसमें दिया हुआ है limit x tends to two. तो आपके माइंड में होना चाहिए कि सर कॉमन निकलेगा x माइनस टू। जैसे ये स्टेप होता है, आप अभी देखेंगे इन्फॉर्मेशन जो दे के रखी हुई है इसमें तो x माइनस टू ऑलरेडी दिया हुआ है। इसको हम दूसरी तरह लिख सकते हैं। देखो कैसे लिख सकते हैं, limit x tends to two, तो हम ऐसा कुछ लिख सकते हैं टू एक्स माइनस टू और यहाँ लिखेंगे फोर और कॉमन निकाल देंगे x, x माइनस टू। जैसे ये स्टेप होता है उसके बाद आप शांति से देखोगे तो यहाँ पे भी x माइनस टू है, यहाँ पे भी x माइनस टू है, तो एलसीएम जो लेना है वो कुछ इस तरह लिया जाएगा। Limit x tends to two, bracket आ गया, यहाँ लिखते हैं x और ब्रैकेट में x माइनस टू। जैसे ये कंप्लीट होता है ये स्टेप, तो हमें शांति से देखना है, यहाँ तो ऑलरेडी x माइनस टू था, खाली नहीं है तो क्या x से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और यहाँ पे तो सब कुछ था तो फोर एज इट इज़ ही रहने वाला है। यहाँ तक समझ में आया। उसके बाद हम आगे चलते हैं, तो उसके बाद क्या होगा, limit x tends to two, यहाँ पे लिखे जाएंगे टू एक्स माइनस फोर और यहाँ पे लिखा जाएगा x ब्रैकेट में x माइनस टू। जैसे ये स्टेप कंप्लीट होता है उसके बाद हम लिख सकते हैं limit x tends to two और उसकी जगह हम कुछ ऐसा लिख सकते हैं, टू को कॉमन निकाल लेते हैं तो आया क्या x माइनस टू। जैसे ये स्टेप होता है तो हम बोल सकते हैं कि सर अभी हमें जो चाहिए कॉमन वो हमें मिल रहा है, x minus two x minus two cut हो जाएगा, तो रहेगा क्या limit x tends to two two by x. तो अभी हम लिख सकते हैं वैल्यू पुट करेंगे, x की जगह क्या पुट करेंगे, x की जगह वैल्यू पुट करेंगे टू, तो हमारा टू टू कट हो जाएगा, तो final answer will be one. तो हमें ध्यान रखना है कि इसमें जब भी ऐसे टाइप के होते हैं तो अभी हमें वो देखना होता है, वो देखना होता है कि हमारा जो एलसीएम में जो लेना है डिनोमीटर दोनों साइड कैसा है, कॉमन कुछ निकल रहा है, तो बहुत इजीली सम सॉल्व हो जाएगा। सपोज़ ये स्टेप में आप कुछ आगे पीछे करोगे, दूसरी मेथड से कर सकते हैं, लेकिन वो मेथड थोड़ी लंबी हो जाएगी। तो हमें ध्यान वही रखना है कि ये स्टेप प्रॉपर जा रहा है। सपोज़ इसमें गलती आपने की तो आपका सम गलत होने का या लंबा होने का बहुत चांसेस है। तो आप स्टेप बाय स्टेप थोड़ा ध्यान से करना, क्योंकि एक बार ये पॉइंट क्लियर हो जाएगा, बाद में कोई भी इंफॉर्मेशन दे तो आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। दूसरा सेम सम ऐसे एग्जाम्पल में दिया हुआ है, हमने वो सॉल्व किया हुआ है, एग्जाम्पल नंबर सिक्सटीन, आप आगे की वीडियो देख सकते हो, उसमें आराम से आपको समझ में आ जाएगा। तो क्लियर करते हैं, अभी हम आगे जाएंगे सम नंबर इलेवन में।